नमस्कार, Asia News India में आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ।
रेखा और कबीर बेदी स्टार फिल्म खून भरी मांग ने शनिवार को अपने 35 साल पूरे कर लिए हैं। 12 अगस्त 1988 के दिन यह फिल्म सिनेमाघरों में रिलीज हुई थी। इसे अपने दौर की क्लासिक फिल्मों में से एक माना जाता है। डायरेक्टर राकेश रोशन ने हाल ही में फिल्म के 35 साल पूरे होने पर पुराने किस्सों का जिक्र किया। एक बातचीत के दौरान राकेश ने फिल्म के एक सीन का जिक्र किया जिसमें रेखा को घुड़सवारी करनी होती है। डायरेक्टर ने बताया कि रेखा ने इससे पहले कभी भी घुड़सवारी नहीं की थी। ऐसे में वो उस सीन को फिल्माते वक्त डायरेक्टर बहुत डर रहे थे। राकेश ने कहा, रेखा के पास चुनने के लिए एक ही रंग के चार घोड़े थे। जब घोड़े की सवारी का समय आया तब रेखा ने मुझे बताया कि उन्होंने पहले कभी भी घुड़सवारी नहीं की है। उन्होंने कहा, चिंता मत करो, मैं ये करूंगी। फिर भी वह घोड़े पर बैठी और उस पर ऐसे सवार हुई जैसे वो एक ट्रेंड घुड़सवार है। उस वक्त मुझे बहुत डर लग रहा था कहीं वो गिर न जाए। फिल्म का सबसे डरावना सीन वह था जिसमें रेखा का पति उसे एक झील में मगरमच्छ के सामने धकेलकर मारने की कोशिश करता है। राकेश ने बताया कि उस समय वो कॉन्सेप्ट काफी नया था, ऐसे में इस सीन को शूट करने में काफी मुश्किल हुई थी। उन्होंने कहा, हमारे पास आउटडोर लोकेशंस पर शूटिंग करने का समय नहीं था। हमें कुन्नूर के एक छोटे हिल स्टेशन पर शूटिंग करनी थी। मैंने अपनी टीम के लोगों को आउटडोर लोकेशन खोजने के लिए कहा था। जब हम पहुंचे तो पता चला कि यहाँ पर कोई होटल नहीं है। ऐसे में वहाँ पर धर्मशाला जैसा 100 कमरों का एक गेस्ट हाउस था, इसलिए मैंने पूरा गेस्ट हाउस बुक कर लिया, उसे पेंट करवाया। रेखा और कबीर इस सेटिंग से खुश थे।
इसी के साथ बने रहिए Asia News India के साथ। धन्यवाद।